मदर नहीं फादर को मार डाला था पर इसके पीछे बहुत सारे राज दफन है बाप और बेटी की रिलेशनशेप ये बहुत ही अजीब सी थी गर में जो भी हो रहा था इस सबसे ब्रदर बहुत ज़्यादा डिस्टब हो जाता है पैरलल में उसका भी अपनी नेबर के साथ अफेर चल रहा है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको इसी थीम पर बेस्ट बैक रोड्स ये 2018 के एक हल्लिवड मुवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ इस मुवी में आने वाले ट्विस्ट आपको दंग करकर रहेंगे तो अन तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजे अब बिना किसी तरीके एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते है अगर तुम जाते है तो इस सारी सिचेशन को एस आ एकसिडेंट भी दिखा सकते थे अब इसके बाद फ्लैश बैग में जो भी हुआ था इस सारी चीज़ों के बार में हमें पता चलेगा फ्लैश बैग में हम देखते हैं कि हारली अपनी तीन सिस्टर के साथ अकेला रहता था उसकी मदर ने उसके फादर का मर्डर कर दिया था और इस हिल्जाम में वो सजा काट रही थी हारली की तीन सिस्टर में से सबसे बड़ी सिस्टर थी जिसका नाम था एंबर एक छोटी सी सिस्टर जिसका नाम था जोडी और एक मिडल सिस्टर जिसका नाम था मिस्टी है हारली आज घरा कर देखता है तो एमबर जोडी का ख्याल नहीं रख रही इसके बारे में हारली ने मिस्टी से पुछा तो मिस्टी कहती कि आज एमबर की डेट है तो इस वज़े से वो जोडी का ख्याल नहीं रखेगी रात में हरली को काम करना पड़ता है तो जोडी सेफ है यह उसके लिए बहुत ही इंपोर्टन था एमबर का इस तरीके से डेट पर जाना यह उसे अच्छा नहीं लगता क्योंकि एमबर सिरियसली डेट नहीं करती जो भी उसके पार्टनर्स होते है उनके साथ वो कभी भी सिरियस नहीं होती हरली एमबर को कंफरंट करने के लिए गया एमबर उसे कहती है मेरे एक लाइफ है तुम्हें सिर्फ काम करना पड़ता है इस वज़े से तुम जेलस हो तुम्हें कोई भी लड़की भी नहीं मिलती हरली को इस बात से बहुत बुरा लगता है वो बेचारा बहुत मेहनत करता था वो अपनी सिस्टर्स का अच्छे से खैल रखता था वो कितना भी थका हुआ हो फिर भी जोडी से बहुत अच्छी तरीके से बात करता है रात में हम हरली को एक सूपर शॉप में काम करता देखते है वो आपर उसने अपने एक नेबर को नोटिस किया जिसका नाम था कैली कैली की डॉटर और जोडी ये दोनों अच्छी फ्रेंड्स थी इसी वाज़े से हारली कैली को जानता था हारली कैली को देख रहा था तो कैली ने भी ये बात नोटिस की उसके पास आकर उसे बात करती है कैली कहती कि मेरी डॉटर को जोडी की याद आ रही थी ये देखकर एंबर के साथ जो लड़का था वो डर गया और वहां से भाग जाता है एंबर जिस काउच पर थी उसे हारली ने निकाल कर डारेक्ली जला दिया एंबर इस बात से बहुत जाद गुसा हो गई थी अरली दिन हम देखते हैं हारली जोडी के साथ अपनी मदर को किमेदारिया हारली के उपर आने के बाद इस बोज में दब चुका था उसे घर की नॉर्मल चीज़े भी पता नहीं थी वो अपनी मदर से बुझता है कि लाइट बल्ब कहा है जोडी अपनी मदर को उसके ड्रॉइंग सगरा दिखा रही थी और मदर ने हारली से बात की कहा कि तुम बहुत ही अजीब लग रहे हो हारली ने कहा कि तुम्हें यहां रहना अच्छा लग रहा है तुम जान बुझ कर यहां आई हो वो बहुत जादा डिस्टब हो गया और वही पर कोलाप्स हो जाता है इस इंसलेंट की वज़े से अब वो अपनी मदर से नहीं मिल हारली ने कहा यह फादर के हाँ कि कोई भी ररीलीडवीस हमसे संबन नहीं रखते है और फादर के हाँ कि अंकल माइक यह उनसे मिलने के लिए कभी-कभी आया करते है पर उसे पता नहीं क्या उन्हें Hidden क wrench के लिए इतने वरीड क्यों होते हो हारली गयता है कि हो प्रेगनन्र लाइफ तक उसके साथ रहने के लिए रेडी था पर उसका मानना था अगर वो किसी लड़की के साथ होगा तो उससे हमेशा बहुत प्यार करेगा इसके बाद नेकसिन में हम देखते हैं कैली के डॉटर के साथ खेलने के लिए जोडी आई हुई थी हारली उसे पिक अप करने क कि जोड़ी को आज का डिनर बहुत अच्छा लगा था हरली नोटिस करता है कि जोड़ी को बनाता है तो हरली को अच्छी नहीं लगती हैं तोनों बाते करने लग गए थे तो कैली हरली की इंड्रेस्स के बारेए जान लेती है कैली को आर्ड में इंडरेस था और हरली को भी कुछ पेंटिंस के बारे में पता था बुगयता है कि एक पेंटिंग मुझे क्या फील कराती है यह बहुत ही इंपोर्टन्ट है इस बात से कैली ने एगरी किया इन दोनों के पेंटिंस को लेकर जॉइस बहुत ही सेम थे रात में घर पर आने के पाद एमबर हरली से बात करती है उसे अपनी कार ट्राइव करने के लिए लाइसेंस की जरूरत थी पर इसके लिए थाउजन डॉलर्स लगने वाले थे हरली इसके लिए मना करता है क्योंकि उसके पास इतने पैसे नहीं है एमबर बोच्ती कि दुमारे पास पैसे क्यों नहीं होते है डाड तो सब कुछ सही से कर लेते थे हरली कहता है को रोग कंस्ट्रक्शन में थे मुझे वहाँ पर जॉब नहीं मिलता स्लोली स्लोली और सब कुछ ट्राय कर रहा है एमबस सब चीजों पर गुश्टा आओकर भाहा से चली जाती है एक दिन कैली ने हारली को रेशिपीज और पेंटिंग की बुग किफ्ट की जो हारली को बहुत अच्छी लगती है एक दिन काम करते हैं कैली फिर से मिली पुछती है तो इस पेंटिंग के बारे में क्या लगा था हारली कहता है कि एडम और इव की वो पेंटिंग बहुत ही एकुरेट थी एडम जंगल में सारी चीज़े फिगर आउट करने का ट्राय कर रहा था और इव जो है उसमें एड़्जेस करने का ट्राय कर रही थी ये हारली का उब्जर्वेशन कैली को अच्छा लगता है नेक सिन में हम देखते है हारली के अंकल माईक उसे मिलने के लिए आयो हुए थे उने घर में थोड़ी थोड़ी हेल्प करते रहते है उनका बेटा अब यूनिरसिटी में जिस पर वो बहुत ही प्राउड थे उसके सारे फोटोस उसने हारली और एमबर को दिखा है ये दोनों उस पर जलते थे तो उसका मज़ाग उड़ा दे ये बात अंकल माईक को अच्छी नहीं लगती और वहाँ से हो चले गए आज इविनिंग में हारली बहुत ही सुकुन से है अपने यार्ड में सो गया था जब उसकी नीन खुली तो बहुत ही जादा डिस्टब हो जाता है फिर सो उसे पैनिक अटक आने लग गया था वो भागते वागते कैली की घर तक पहुँझ गया कैली बाहर आई और से शान्द करने की कोशिश करती है वो भागते भागते जंगल तक पहुझ गया था कैली उसके पीछे बीचे गई तो डारेकली उसके साथ वो इंटिमेट हो जाता है कैली भी उसे कमफर्ट करना चाती थी तो कुछ भी बात बोलती नहीं सुबा होने पर कैली उसके साथ नहीं थी वो जब घर पर आया तो मिस्टी एक गन से शिकार कर रही थी ये देखकर उस पर बहुत गुस्सा हो जाता है कहता है कि तुम्हारी उमर नहीं है मिस्टी को ऐसा नहीं लगता मिस्टी अपने आपको अभी से बहुत बड़ा मानती है गर के बाहर हार्ली ने जोडी को देखा उसके हाथ में खुन सी लदपद एक टीशर्ट था इतनी छोटी लड़की को हार्ली इसके बारे में जादा क्वेशन नहीं पूछ सकता था आज राद हार्ली के स्टोर पर कैली फिर से अपने बच्चों को लेकर शॉपिंग करने के लिए आई वो दिन बार काम करकर बहुत ठक जाती थी और शॉपिंग करना उसे अच्छा लगता था कल राद जो भी हुआ इसके बारे में बात करते है कैली को समझ में नहीं आ रहा था कि जो भी हुआ ये सही हुआ या गलत वो हार्ली से कहती कि मेरे दूखीर से मेरा हस्बन है हार्ली गयता है मैं हमेशा तुमारे बारे में सोचता रहता हूँ उसे उसके साथ अच्छा लगता है ये सब सुनकर कैली ने अगले दिन अपने घर पर उसे इन्वाइट कर लिया वैसे भी उसका हस्बन कुछ दिनों के लिए आउट आफ टाउन था रात में दोनों मिले पर कैली ने हार्ली से पूछा कल तुम डिस्टब थे क्या तुमारा प्रॉलम सौल हुआ हार्ली इसके बारे में बात नहीं करना चाहता था और इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो गए हार्ली को कैली के साथ होना बहुत ही अच्छा लगता है सुबा जब वो घर पर आता है तो एमबर उस पर बहुत ज़्यादा गुश्चा थी कह दिया है कि उम रात बार कहा थे घर पर कुछ प्रॉलम हुआ है उनकी सिस्टर मिस्टे के पास एमबर को थाउजन डॉलर्स मिले थे हार्ली ने उसे कंफरेंड किया तो मिस्टे कहती है ये पैसे मदर किया वो हम सब को लेकर यहाँ से भाग जाने वाली थी ये पैसे हार्ली ने उसे ले लिया एमबर कुछ थी कि अब वो लाइसन्स ले सकीगी पर हार्ली उसे मना कर देता है उसने कहा कि हमें घर के डैक्सेस बरने पढ़ेंगे और ये पैसे वो नहीं दे सकता एमबर इस बात से और भी जादा अपसेट हो गई आज आफ्टरनून में हार्ली डारेक्ली कैली से मिलने के लिए पहुच जाता है कैली उसे कहती है कि इस तरीके से तुम कभी भी मुझे मिलने के लिए नहीं आ सकते मेरा हस्बन घर पर हो सकता है हार्ली दो जॉब्स करता है तो दिन बर उसे भी टाइम नहीं मिल पाता इन दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि रेल रोर्स की हाँ पर इसके बाद ये दोनों विक में एक दिन टाइम फिस करकर मिलने लग गए थे एक राज जब ये दोनों साथ थे तो इने लगता है शायद इन पर कोई नजर रख रहा ह हरली ने जाकर चेक किया तो कोई भी नहीं था नेकसिन में हरली को फिर से अपनी तेरवी से बात करता देखते है हारली ने कहा कि बच्चों को मारना ठीक होता है हारली को उसके फादर मारते थे तो यह बाद उसे नॉर्मल लगती थी तेरबिस ने बूचा कि तुम्हारे फादर ने कभी भी तुम्हारे सिस्टर को अब्यूस किया था तेरबिस्ट के मिस्टी के साथ भी सेशन हुए थे और उससे उसने बात पहचान ली थी हारली को एबात पूरी तरीके से जूट लगती है जब वो घर पर आया तो एमबर अपने बॉइफ्रेंड के साथ घर छोड़ कर जा रही थी जोड़ी एमबर को जादा देखकर रोने लग जाती है हारली ने एमबर को रोगने की कोशिश की पर उपने ड्राइवर लाइसन्स को लेकर बहुत गुस्सा थी तो अपने बॉइफ्रेंड के साथ चली जाती है जोडी ने हरली से कहा तुम्हें एंबर को जाने नहीं देना चाहिए था हरली कहता है मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि एंबर फिर से वापस आ जाएगी उसका बॉआ फ्रेंड उसे छोड़ देगा और फिर से घरी आने वाली है हरली अकेले में जोडी से पुछता है जाने से पहले एंबर क्या बात कर रही थी जोडी ने कहा कि एंबर और मिस्टी दोनों बात कर रही थी उनके बीच में कुछ सिक्रेट था तो उन्हें ने मुझे सुनने नहीं दिया जोडी कहती है सिक्रेट को सेफ रगने के लिए मुझसे अच्छी मिस्टी है हारली उसे पुछता है कि उस दिन खून का शर्ट तुमें मिला था क्या वो मिस्टी का था जोडी ने कहा कि हाँ हारली ने पुछा कि वो बलड किसका था जोडी कहती कि वो डैडी का था हारली को लगा था कि उसकी मदर ने जब उसके फादर को मारा तब मिस्टी मॉल पर थी इसके बारे में जब वो जोडी से बुच्छता है तो जोडी ने कहा कि मिस्टी घर पर थी फादर को मारने के बाद मदर ने मिस्टी को मौल पर छोड़ दिया था मदर फिर जंगल में चलीगी वहाँ पर कुछ खोदने लग गी मुझे लगा था कि उस गड़े में उस फादर को डाल देगी पर उसने मिस्टी का टीशर उस गड़े में डाल दिया कि तुमने मदर को फादर को मारते हो देखा था जोड़ी कहती कि मैं बहुत ही डर शुकी थी तो अपने रूम में थी हारली अब समझ जाता है कि अक्चॉल में उसके फादर को मिस्टी ने मारा था मदर ने सारी चीजों का ब्लेम ले लिया नेक्सिन में हम देखते है हारली ने अपने लौयर से बात करकर अपनी मदर से मिलकर मीटिंग अरेंज की हारली अपनी मदर से पुछता है क्या तुम हम सबसे भाग रही थी क्या इसी वज़े से तुमने सब कुछ ब्लेम लिया मुझे पता है कि यह सब Misty ने किया है Misty एक माइनर है अगर तुम पुलियस को सब कुछ सच-सच बता देती तुसे भी प्रॉलम ने आता और तुम भी बाहर होती Mother ने कहा कि इतना सब को simple नहीं था Actual में Misty मदर को मारना चाहती थी और उसके फादर उसके सामने आ गए हारले ने पूछा कि ऐसा क्यों मदर कहती है क्यों कि वो मुझे से जेलस थी अब हमें पता चलता है कि तेरेपी जिस अब्यूस के बार में बात करे ही थी यह एक्चुल में हुआ था इन रियालिटी इनके फादर मिस्ट्री को अब्यूस करते थे इस अब्यूस के खिलाफ कभी भी मदर कुछ भी बोलती नहीं थी तो इस वज़े से मिस्ट्री बहुत गुस्सा हो गई थी इसी वज़े से उस दिन वो मदर को मारने वाली थी फादर सामने आ गए और उनकी डेथ हो गी सब बात पता चलने के बाद हरली जब घर पर आया तो एमबर अल्डेडी घर पर आ चुकी थी उसके बॉइफ्रेंट से उसका जगड़ा हुआ था उसनों से मारा भी था आज हरली डिस्टब था तो रात में अचानक से कैली के घर पर पहुच जाता है कैली का हस्बन घर पर था तो हरली पर वो गुस्सा हो जाती है कहती कि तुम्हारे लिए में सब कुछ बरबाद नहीं करने वाली उसकी फैमिली को छोड़ नहीं सकती हरली गयता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ पर अगर इन्हें अपने रिलेशन्शिप को कंटिनूर रखना है तो जैसा चल रहा है वो ऐसे ही चलने देना चाहिए हरली ने ये बात मान ली है कुछ दिनों बात हरली से मिलने के लिए एमबर आई हरली बहुत ही ड्रंक हो गया था वो सुबह देखता है तो एमबर उसके पास ही सोई हुई थी उसे लगता है कि रात में इनकी बीच में कुछ हुआ इस बात से बहुत ज्यादा डिस्टब हो गया एमबर उसे समालने की कोशिश कर दिया पर उसे दूर जड़क देता है एमबर इस बात पर गुसा होगे और कहती है मुझे तुमारे और कैली के बारे में सब कुछ पता है तुम कभी भी उसे पान ही पाओगे जिस तरीके से मिस्टी का घर में अब्यूस हुआ करता था उसी तरीके से बचपन में एमबर का भी उसके फाइदर अब्यूस करते थे इस बात के बारे में हरली को थोड़ा थोड़ा पता था पर आज ये बात confirm हो गई थी वो अपने therapist के पास जा कर सब कुछ उसे बता देता है और बहुत रोया therapist ने उसे समझा किन चीजों में तुम्हारी कोई भी गलती नहीं है तुम दोनों बहुत ही छोटे थे किस तरीके से इस incident को तुम्हें deal करना चाहिए इसके बारे में तुम्हें कुछ भी idea नहीं था Amber जो भी करती है इस सारी situation को deal करने का उसका way है उसे help की जरूरत है हरली जब घर पर आया तुम इस्टि उससे बात करती है कहती कि मैंने तुम्हें और Amber को सुना उसने बताया कि Amber और में जाता अलग नहीं है वहर में दोनों की situation सेम थी हरली उसे कहता है कि तुमने जो भी क्या इसके बारे में मुझे पता है मिस्टि ने कहा कि तुम्हें बहुत पहले ही फादर को मार दिना चाहिए था हम दोनों को इन सब चीजों से गुजरना नहीं पड़ता ये बात सुनकर हरली को बहुत बुरा लगता है आज वो कैली से मिलने वाला था तो जगा पर पहुँच गया वहाँ वर डारी लिए उसे कैली की डेट बोडी मिलती है उसने आसपास देखा तो एमबर के पास उसकी राइफल थी एमबर कहती कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मुझे करना क्या चाहिए अगर तुम कैली के साथ होते तो मेरा ख्याल कौन रखता हारली के पास ही बहुत रोया वो फिर खुद पुलिष टेशन में जाकर सरिंडर कर देता है उसने काहा कि मैंने ही कैली का मरडर किया है सारी सिचूएशन पुलिस को बता दी पुलिस आफिसर कहते है कि आगर तुमने कैली को मारा होता तुम दूर से भी उसे मार सकते थे तुमने crime scene के पास उल्टी की इसका मदलब है तुमें कर ही नहीं सकते थे तुम खुद चलकर हमारे पास आए ये कैसे possible है मुझे लगता है कि murder किसी और नहीं किया है Harley Amber को बचाना चाहता था वो आगे चलकर अच्छे life जी सकती है पर Harley अपनी खुद की life को अच्छा नहीं मानता तो इस वज़े से सारा blame अपने आप पर ले लेता है पुलीस को उसने बताया कि मुझे multiple personality disorder है इसी वज़े से ये सब मेंने किया है अब वो खुदी statement दे रहा है तो पुलीस कुछ भी कर नहीं पाते है उस पर सारा blame आ गया हुसे जेल में डाल दिया जाता है थेरविस को जब इस सब बात पता चली तो उसे वो मिलने के लिए आई उसे बहुत बुरा लगा उसे समझाने की कुशिश करती है तुम अपनी life को इस तरीगे से बरबाद नहीं कर सकते है हारली को लग रहा था कि अब तक उसने जो भी किया इस सब कुछ बहुत गलत किया है घर की सारी situation उसे पता ही नहीं थी उसे कुछ ना कुछ तो करना चाहिए था इस blame की वज़े से वो खुद को सजा देना चाता था तो इस वज़े से वो कुछ भी नहीं बोलता जेल में उसे अपनी छोटी सिस्टर जोडी के लेटर्स मिलते रहते है हारली के जेल में जाने के पाथ सब सिस्टर उनके अंकल की हार हैने के लिए चली गे वहाँ पर हो सेफ थी और एक अच्छा फ्यूचर पा सकती थी हारली अपनी फैमिली के लिए यही चाहता था तो जेल में रह जाता है इसे के साथ यह movie एंड हो जाती है crime जो करता है उसे सजा तो होनी ही चाहिए पर जो crime देखकर नजर अंदाज कर देता है वो भी दोशी है हमारे साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है तो हमें उसके खिलाफ आवाज उठाने चाहिए यह movie हमें बात बता कर जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज से like और comment जरू करतीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहे तो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification आइकोन दवाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तो तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया है